Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की रेसिपी। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। बची हुई ठंडी रोटी से बहुत ही कमाल का हम ये नाश्ता बनाने वाला है और अक्सर सभी के घर पे तो ठंडी रोटी अक्सर बच ही जाती है, फिर हमें समझ नहीं आता कि अब इस बची हुई रोटी का क्या यूज़ किया जाए या फिर इसे क्या बनाया जाए। तो बहुत ही कमाल का ये नाश्ता बनेगा और फिर आप अक्सर वेट करेंगे, अक्सर आपको ये लगेगा कि कब ठंडी रोटी बचे और कब आप ये सुपर टेस्टी सा नाश्ता बनाएं। तो ये आपको बहुत पसंद आएगा। अगर बच्चे हैं तो उन्हें तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। तो आपको घर की ही कुछ वेजिटेबल लेनी है जो घर पे ही मिल जाती है। बारीक कटी प्याज, बारीक कटी हरी मिर्च, बारीक कटे टमाटर, थोड़े से अनार के दाने डाल दें, इसमें बहुत अच्छे लगेंगे अगर है तो, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। हल्की सी लाल मिर्च पाउडर डाल दी है, काला नमक या वाइट नमक दोनों में से एक डाल दे, चिली फ्लेक्स डाल दे, जो भी चटपटे मसाले खाना पसंद हो ना आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप इसमें आलू को बॉईल करके भी डाल सकते हैं या फिर और कोई भी वेजिटेबल आप इसमें डाल सकते हैं, चीज़ भी डाल सकते हैं। पर ठंडी बची हुई रोटी का छोटा मोटा सा नाश्ता बना रहे हैं तो जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें डाल दें। फिर मैंने इसमें green chilli sauce, tomato sauce डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारे पास ये बहुत ही कमाल की फिलिंग तैयार हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, बची हुई ठंडी रोटी लेनी है जो हमारे पास बची हुई ऑलरेडी होगी, और फिर उस पर अच्छे से सॉस लगा देना है और जो फिलिंग हमने बनाई है वो अच्छे से इस पर इस तरह से सेट कर देनी है। सेट करने के बाद आप एक तरफ इसे फैला दीजिएगा और फिर रोल जैसे इसे पैक करना है। तो मैंने एक क्लीन टूथपिक ले ली है और इस तरह से इसे रोल कर दिया है और फिर टूथपिक से इसे कर देंगे हम पैक। अब चलिए इसे सेकते हैं। तो तवे पे सेकेंगे, बहुत ही करारी सिकेगी तभी तो मज़ा आएगा इसे खाने में। तो घी लगा के मैंने इसे सेक लिया है। आप तेल से या फिर बटर से भी सेक सकते हैं। पलटते हुए चारों तरफ से सेक लिया है और फिर इसे मैंने पलट भी दिया है टूथपिक हटा के, ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए। तो इसकी सिकाई आप लो फ्लेम पे कीजिएगा ताकि अंदर से और बाहर से बहुत अच्छे से सिके। और फिर जब ये अच्छे से करारी सिक जाए तब आप इसे सर्व कीजिएगा। तो मैंने इसे बहुत ही कमाल का सेक लिया है। फ्रेंड्स, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अक्सर फिर आप वेट करेंगे ठंडी रोटी बचने का और इसे बनाने का। तो आपके घर पे बच्चे हो या बड़े, सभी इसे मांग मांग के खाएंगे अगर आप इसे इस तरह से बनाएंगे। और आपने देखा इसे हमने फटाफट से बना के तैयार कर लिया, ना तो ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स लगे और बहुत ही कमाल का बना। मुझे खुद को भी यकीन नहीं हुआ था ये इतना टेस्टी रोल बन चुका है ठंडी रोटी से। आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आप भी बनाइएगा। Thank you so much.